साफ़ सफ़ाई और खाना बनाने का काम करती थी। बड़ी मिन्नतों के बाद उनको औलाद का सुख प्राप्त हुआ था। लेकिन अपनी गरीबी की मजबूरी और बेटी के सपने पूरे करने के लिए वो दोनों काम करते, जिस वजह से सपना को घर में अकेले ही रहना पड़ता था। सपना सारा दिन मिट्टी में खेलती रहती, जिस वजह से एक दिन उसको बुखार आ गया। रेनू जैसे ही काम पर जाने से पहले सपना को गले लगाने के लिए आगे बढ़ती है तो वो देखती है कि वो काफ़ी गर्म है। रेनू उसके माथे पर हाथ लगाती है तो उसका माथा काफ़ी गर्म होता है। हे भगवान, कितना तेज बुखार है मेरी गुड़िया को। अब मैं काम पर कैसे जाऊँ? आज तो मालकिन के घर मेहमान आ रहे हैं। अगर नहीं गई तो वो बहुत गुस्सा होंगी। फिर भी एक बार फ़ोन करके छुट्टी मांग कर देखती हूँ। फिर वो अपनी मालकिन को फ़ोन लगाती है। हेलो, मालकिन, मैं रेनू बोल रही हूँ। दरअसल मेरी बिटिया सपना को बहुत तेज बुखार है तो क्या आज मैं छुट्टी ले सकती हूँ? देखो रेनू, अगर तुम्हें परमानेंट छुट्टी चाहिए तो साफ़ साफ़ कहो। यूँ रोज रोज छुट्टी लेने के लिए नए नए बहाने मत बनाओ। अगर काम पर आना है तो अभी आओ, नहीं तो अपना हिसाब ले जाओ। तुम जैसी काम वाली और भी बहुत मिल जाएँगी। नहीं नहीं मालकिन, मैं अभी आती हूँ, आप मुझे काम से मत निकालो। रेनू सपना का पेट पालने की खातिर उसे दवाई देकर बुखार में तपता छोड़कर काम पर चली जाती है। काम पर पहुँचने के बाद मालकिन उससे पूछती है, क्या सचमुच तेरी बेटी को बुखार है या तेरा छुट्टी का मन था? मालकिन, कौन सी माँ छुट्टी लेने के लिए अपनी बच्ची की बीमारी का झूठा बहाना बनाएगी? सचमुच में मेरी लाडो को बहुत तेज बुखार है। आज आप मेरी जल्दी छुट्टी कर देना। नहीं नहीं, सुबह से मुझे मेरे बेटे रोहन की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं लग रही है तो मुझे उसका ध्यान रखना है। और आज घर में कुछ मेहमान भी आ रहे हैं तो उनके खाने की तैयारी भी तुम्हें ही करनी है। मेरी भी मजबूरी समझिए मालकिन, मैं काम पर आ तो गई हूँ, पर मेरा मन, मेरा सारा ध्यान मेरी बच्ची की ओर ही है। बस बस, अब रोना बंद करो और साफ़ सफ़ाई में लग जाओ। बेचारी रेनू आँखों में आँसू, मन में उदासी और चेहरे पर चिंता लिए काम में लग जाती है। और दूसरी तरफ़ मालकिन बेड पर बैठी, अपने बेटे रोहन को अपनी गोद में लिटाकर टीवी देख रही होती है। ऐसे ही बीस साल बीत जाते हैं। सपना और रोहन दोनों ही बड़े हो गए। जब भी रेनू लोगों के घरों में काम करने जाती तो सपना को बहुत बुरा लगता। इसीलिए वो अपनी पढ़ाई के साथ साथ एक मॉल के शोरूम में सेल्स गर्ल की नौकरी करने लगी। एक दिन रोहन अपने दोस्तों के साथ मॉल में शॉपिंग करने आता है और वो रेनू को पहचान लेता है।
शायद मैंने तुम्हें कहीं देखा है। अरे याद आया, तुम तो वही हमारी नौकरानी आ, क्या नाम है उसका? हाँ याद आया, रेनू, उसकी बेटी हो ना?
जी वो सर,
अरे बस, अब इतना क्या नाटक कर रही है? अच्छा वैसे तेरी माँ है बहुत मेहनती, सारा काम बड़ी लगन और मेहनत से करती है। वैसे तू यहाँ कपड़े बेचने का काम करती है। चलो बढ़िया है, वैसे भी एक काम वाली के बच्चे इससे ज़्यादा कर भी क्या सकते हैं। <laughs> अच्छा लिसन, अगर तुम्हें कोई काम चाहिए हो तो बस बता देना। वैसे भी तुम्हारी माँ बूढ़ी हो चली है तो उनके बाद हम तुम्हें काम पर रख लेंगे। <laughs>
रोहन अपने सभी दोस्तों के सामने उसका खूब मज़ाक उड़ाता है, लेकिन सपना खामोश रहती है। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। सपना दिन भर नौकरी करती और रात को जागकर पढ़ाई, और उधर रोहन सारा दिन मस्ती करता और रात को दोस्तों के साथ ड्रिंक और पार्टीज़। एक दिन रेनू अंजना के घर काम कर रही होती है कि तभी अंजना मेहरा रोहन को कहती है, रोहन, ये सब क्या है? तुम दिन भर दोस्तों के साथ मटर गश्ती करते हो और रात को पार्टी। तुम अपनी स्टडीज़ पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हो। ऐसा कब तक चलेगा बेटा?
ओहो मम्मा प्लीज़ अब आप फिर से ना लेक्चर देना शुरू मत कर देना। हम अमीर लोग हैं, अमीर। हमारे अपने शौक हैं। अगर हम अभी अपनी लाइफ एंजॉय नहीं करेंगे तो कब करेंगे? और स्टडीज़ और कमाने के लिए तो सारी उम्र पड़ी है ना? यही तो टाइम है हमारा एंजॉय करने का। और वैसे भी मुझे नौकरी शौकरी में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं तो अपना बिज़नेस करूँगा बिज़नेस और उसके लिए मुझे आपसे पैसों की ज़रूरत होगी।
अरे इस रेनू की बेटी को देख, दिन रात पढ़ाई भी करती है और साथ में नौकरी करके अपना और अपने परिवार का पेट भी पाल रही है और अपने माँ बाबा का भी कितना ध्यान रखती है।
मम्मा प्लीज़ यार, मैं कोई काम वाली का बेटा नहीं हूँ। मुझे पैसों की ज़रूरत है। मुझे पैसे दो।
रोहन लड़ झगड़ कर अपनी माँ से पैसे ले जाता है और दिन रात पार्टीज़ करता है। उधर सपना और भी कड़ी मेहनत करती है और नतीजा ये हुआ कि वो खुद का एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर डेवलप करती है, जो बाद में एक डिजिटल कंपनी में बदल जाता है। सपना ने लोन लेकर खुद की डिजिटल कंपनी स्टार्ट कर दी और दो साल के अंदर ही सारा लोन चुकता करने के बाद अपना एक बड़ा सा बंगला, कार और घर में काम करने के लिए नौकर रख लिए। अब तो रेनू और उसके बाबा बस आराम ही करते। वहीं दूसरी तरफ़ रोहन अपने बिज़नेस में खूब पैसे लगाता है, लेकिन काम पर बिल्कुल भी ध्यान न देकर पार्टीज़ में बिज़ी रहता है, जिसका नतीजा ये होता है कि उसकी कंपनी घाटे में जाने लगती है और उसको बचाने के लिए वो अपनी माँ से और पैसे माँगता है।
माँ, मुझे और पैसों की ज़रूरत है।
रोहन, मैं तुझे पहले ही साठ लाख रुपए दे चुकी हूँ,
जानता हूँ माँ, लेकिन कंपनी लॉस में जा रही है और उसे पटरी में लाने के लिए हमें और पैसा लगाना होगा।
लेकिन मेरे पास अब पैसे नहीं है तुम्हें देने के लिए।
माँ, मैं इस घर के बेस पर बैंक से लोन ले लेता हूँ।
अंजना भी रोहन की बातों में आ जाती है और अपने घर को गिरवी रख देती है और बैंक से मिले पैसे रोहन को दे देती है। फिर अंजना को पता चलता है कि रोहन सारा पैसा सट्टे में लगा रहा होता है और वो सारा पैसा हार जाता है। एक दिन रेनू अपनी बेटी के साथ माल।